बीच रास्ते पर जानवर बंधे होने की शिकायत करना पड़ा महिए पीडित ने बताया कि जानवर की शिकायत करने पर लाठी डंडो और धारदार हतियार से मेरे घरवालों को मारा पीठा पीडित महिला अपने पूरे परिवार के सत्त पुलिस सायुक्त कारियाले पर पहुचकर लगा रही न्यायकि गुहार मामला कानपूर नगर के थाना नवाब गंश का है जहाँ पर आज एक महिला न्याय की गुहार लगाने के लिए पुलिस सायुक्त कार्याला आई पीडित मीडिया से बात करते हुए बताये कि रास्ते में भैस बंधी हुई थी जो काफी लोगों को मारती थी जिसकी शिकायद मने पड़ोस के रहने वाले हीराला संतोष और शीवा सकी तो उन्होंने अपना जानवर हटाने की बजाए हम लोगों को मारने लगे और पीडित मीडिया भी बताये कि शेत्र में इनका वर्चस्व काफी कायम है इसलिए सम्मंदित पुलिस भी कोई कार्रवाई नहीं करती है जानवर की शिकायद करने पर हमको और हमारे पूरे परिवार को लाठी डंडो और धारदार हतियार से मारा तदा या बोला कि ना थाना तुमारी सुनेगा ना ही तुमारी कोई चौकी सुनेगा सवाल या उटताए कि उत्तरप्रदेश के मुख्यमंदरी लगातार अप्राद एवं अप्राधियों पर कार्रवाई करने में कोई भी कसर नहीं जोड़ रही है लेकिन क्या इस फ्रेडित महिला की उत्तरप्रदेश की मुख्यमंदरी योगी आधितनाद किस सरकार में इसको इंसाफ मिलेगा हाद देखना या होगा कि खबर चलने के बाद दबंग के उपर किस सरा की कार्रवाई शासन पर शासन के द्वारा की जाएगी RTI News 24 के लिए समवादाता तौसीफ की रिपोर्ट फिंख रापिस आये है मिरे महाँ कोई सुवाई नहीं महऑने नहीं मेरी खबतने से से नावाधे यहां नहीं हम तो यहां अिकल्ट मेरे इचिलिए जांवाई तरफ बंद ले लिगा बस उसे के लिए बस बुपिलान बनाये थे जन्हें का उजारे दरे थे फिलाड़े खड़गवा चला रहे थे अधारूश। लेकिन हमारना नहीं चाहते थे लेकिन वी लो हमका बहुत नहीं नहीं लगे लगे लिगा है। में कारण क्या रहा है जानवर के पीछु लडाई हुई है अब कोई लडाई नहीं थी। कैसे वो लोग है दबंग है क्या है तो कहते जो करना हो कल लो जाए तुम कहीं रहा है। देश प्रदेश की हर छोड़ी बड़ी ख़बर के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल RDI News 24 और पेल आइकन दबाना ना भूदें जिससे हर ख़बर आप तक पहुंचा सके हम सबसे पहले।